नमस्कार, vikas samachar में आपका स्वागत। सभी देशवासियों को vikas samachar की तरफ से ईद उल अदहा की शुभकामनाएं। देश भर में मनाया जा रहा है ईद उल अदहा का त्यौहार। नमाज अदा करने के लिए मस्जिदों में उमड़ी भीड़। देश भर में आज ईद उल अदहा यानी बकरी ईद का त्यौहार मनाया जा रहा है। ईद उल फित्र के बाद इसे मुस्लिम समुदाय का दूसरा सबसे मुख्य त्यौहार माना जाता है। सुबह से ही देश भर की मस्जिदों में नमाज अदा करने के लिए मुस्लिम मुस्लिम बूढ़े, जवान और बच्चों की भीड़ उमड़ पड़ी थी। इस्लामिक कैलेंडर के मुताबिक बारहवें महीने यानी कि जिलहज महीने की बार दस तारीख को बकरा ईद का त्यौहार मनाए जाने की परंपरा है। ये पर्व रमज़ान ख़त्म होने के सत्तर दिन बाद आता है। मान्यताओं के अनुसार इस दिन सुबह नमाज अदा करने के बाद बकरे की कुर्बानी देने का रिवाज है। यह पर्व मुख्य रूप से हज़रत इब्राहिम द्वारा अपने बेटे हज़रत इस्माइल की कुर्बानी देने की इच्छा की याद में मनाया जाता है। आज ईद के दिन छोटे बच्चे नए कपड़े पहनकर खुशियां मनाते नजर आए। vasai से मैं शहनाज शेख, vikas samachar.
आप सबको ईद मुबारक।